कवर्धा वन मंडल को कबीरधाम जिले के भोरमदेव वन्य प्राणी अभयारण्य चिल्फी परिक्षेत्र नंदनी टोला में संदिग्ध परिस्थितियों में मृत अवस्था में मिली वन्य प्राणी गौर या बायसन प्रकरण को महज पाँच दिनों में सुलझाने में बड़ी कामयाबी मिली है। इस पूरे प्रकरण को सुलझाने में एक ओर वन विभाग के अनुभवी अफसरों का मार्गदर्शन रहा तो वही तो वही दूसरी ओर आरोपियों की पहचान करने में अचानक मार्ग टाइगर रिजर्व के German shepherd sniffer dog Nero ने भी अपना अहम योगदान दिया है। ग्राम कुमान और नंदनी गांव से नौ ग्रामीणों द्वारा वन्य प्राणी गौर या बायसन की अवैध शिकार की नीयत से जीआई विद्युत तार के करंट का उपयोग कर घटना को अंजाम दिया गया था। कवर्धा वन मंडल की टीम द्वारा मंगलवार 4 अगस्त को नौ आरोपियों को आरएफ 146 में जीआई तार से बिजली का करंट देकर वन्य प्राणी बायसन के अवैध शिकार के अपराध में गिरफ्तार किया गया। वन्य प्राणी संरक्षण अधिनियम 1972 की धारा 9, सहपठित धारा 2, 16, धारा 31, उनचालीस एवं 50 तथा भारतीय वन अधिनियम 1927 की धारा 26 एक च एवं 26 एक झ के तहत वन्य प्राणी गौर या बायसन का अवैध शिकार कक्ष क्रमांक आर एफ एक सौ छियालीस पासा वृत्त नंदनी टोला परिक्षेत्र चिल्फी भोरमदेव वन्य प्राणी अभयारण्य के अंतर्गत दर्ज कर सभी आरोपियों के विरुद्ध अपराध पंजीबद्ध किया गया। वन्य प्राणी गौरिया बायसन के अवैध शिकार के प्रकरण में सभी नौ आरोपियों को कवर्धा वन मंडल द्वारा चालान कर माननीय न्यायालय जिला कबीरधाम के समक्ष प्रस्तुत किया गया, जहां से माननीय न्यायाधीश के आदेश द्वारा सभी गिरफ्तार किए आरोपियों को वन विभाग को 15 दिन की रिमांड पर देते हुए हवालात भेज दिया गया। कवर्धा वन मंडल अधिकारी दिलराज प्रभाकर ने बताया कि वन्य प्राणी बायसन के अवैध शिकार में इस्तेमाल की गई सामग्री जीआई तार, कुल्हाड़ी, टंगिया, प्लास्टिक बोरा, हंसिया, फरसा, पोटी और कांच की शीशी के साथ साथ बायसन का सूखा मांस बरामद किया गया है। आरोपियों में ग्राम कुमान से तोक सिंह, इनके पास से एक नग टकिया, प्लास्टिक खाली बोरा एक नग, जीआई तार एक गुच्छी जब्त की गई है। इसी प्रकार अन्य आरोपियों में ग्राम नंदनी टोला से इंदर सिंह, ग्राम नंदनी टोला से इंदर सिंह से एक बलवा एक खाली थैला, वही सुद्धू के पास से एक नग खाली थैला, समरत बैगा से चार नग लकड़ी की खूंटी, मानसिंह बैगा के पास से एक नग फरसा, एक नग हंसिया जब्त कर आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। ग्राम नंदनी टोला से आरोपी समारू बैगा के पास से कुल्हाड़ी एक नग, जीआई तार दो गुच्छी, थैला एक नग, मांस दोनों पसली एक नग पोटी, एक नग कांच की शीशी, आरोपी बुद्धन बैगा के पास से एक टंगिया, एक गुच्छी जियाई तार, आरोपी श्यामलाल बैगा से एक नग खाली थैला तथा पवन बैगा के पास से आधा बोरी सूखा मांस सामग्री जब्त कर आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। गहन जांच करने अचानक मार्ग टाइगर रिजर्व लोरमी के स्निफर डॉग स्क्वाड की मदद ली गई। वन विभाग की पांच सदस्यीय टीम बनी। वहीं ट्रेड डॉग नेरो ने मौका पर उपलब्ध साक्ष्यों को सूंघकर आरोपियों की तरफ दौड़ लगाई। German shepherd sniffer dog Nero तथा बेल्जियम शेफर्ड डॉग सिम्बा का वन विभाग से संबंधित 16 और पुलिस विभाग से संबंधित छह प्रकरणों को सुलझाने में योगदान रहा। 30 जुलाई को नर बायसन का पोस्टमार्टम कर उसकी मौत बिजली के तार से करंट लगने से हुई, इसका खुलासा हुआ। Janta times news के लिए कवर्धा से जीवन साहू की रिपोर्ट।